लग रही है ना देखने से ही बहुत ही टेम्पटिंग और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल। खाने के बाद भी कोई नहीं पहचान पाएगा कि आपने इसको घर पर बनाया है। अस्सलाम वालेकुम, आज हम बनाएंगे chicken bhuna masala with delicious gravy. तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले चिकन में कुछ मसाले अप्लाई कर लेंगे। तो एक किलोग्राम चिकन में हम दो टेबल स्पून डालेंगे लहसुन का पेस्ट और दो टेबल स्पून अदरक का पेस्ट डाल देंगे और नमक डालेंगे इसमें तकरीबन दो टीस्पून या फिर टेस्ट के हिसाब से आप डालिएगा। और इसी के साथ मैं इसमें एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, आप टेस्ट के हिसाब से डालिएगा। और एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर इसमें डालेंगे। आधा टीस्पून डालेंगे हल्दी का पाउडर और तकरीबन एक टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर डालेंगे और नींबू का रस इसमें निचोड़ देंगे। तो तकरीबन एक टेबल स्पून नींबू का रस इसमें जाएगा। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधा कप दही। तो तकरीबन 125 ग्राम दही है ये। दोबारा से हमें फिर से दही यूज़ करना है तो आधा दही यहाँ पर यूज़ करेंगे, आधा हम बाद में ग्रेवी में यूज़ कर लेंगे। इन सभी इंग्रेडिएंट्स को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। टाइम के हिसाब से मैरिनेट कर लीजिएगा। टाइम नहीं है तो डायरेक्ट भी पका सकते हैं और अगर टाइम है तो फिर ओवरनाइट या फिर दो तीन घंटे जितनी देर भी आप मैरिनेट करना चाहते हैं मैरिनेट कर लीजिएगा। अब यहाँ पर दो मीडियम साइज़ की मैंने प्याज ली थी, तकरीबन 150 ग्राम, और उनको मैंने गोल्डन फ्राई कर लिया और ये एकदम गोल्डन फ्राई हो चुके हैं। जब ये परफेक्टली गोल्डन फ्राई हो जाएं तो या तो हाथों से इसको क्रश कर लीजिएगा या फिर मिक्सी में डालकर इसको दरदरा सा पीस लीजिएगा। तो मैंने मिक्सी में डाल लिया है तो मैं इसको दरदरा सा पीस लूँगी। ये देखिए इस तरह से मैंने प्याज को दरदरा सा पीस लिया है। इसको रख देते हैं अभी एक साइड में और इसी जार में मैं डालूँगी पंद्रह से सोलह बादाम और पंद्रह से सोलह टूटे हुए काजू। अगर आपके पास दोनों में से कोई एक चीज़ है तो आप एक चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं, या तो सिर्फ बादाम या फिर सिर्फ काजू। और इसका हम थोड़ा सा पानी डालकर एक फ़ाइन पेस्ट बना लेंगे इस तरह से। तो इसको भी अभी रख देते हैं एक साइड में। अब यहाँ पर ले लेंगे एक पैन। इसमें मैंने तीन कश्मीरी लाल मिर्च डाली हैं। आपके पास सादी वाली हैं तो सादी प्लेन लाल मिर्च भी आप यूज़ कर सकते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा क्योंकि वो काफ़ी तीखी होती हैं। एक टेबल स्पून साबुत धनिया डाल देंगे और एक टीस्पून डाल देंगे सफ़ेद ज़ीरा और इसी के साथ इसमें चार से पाँच डालेंगे लौंग और चार से पाँच छोटी इलायची डाल देंगे और छोटे से टुकड़े हैं ये दालचीनी के, तकरीबन एक इंच का टुकड़ा होगा जो नॉर्मल साइज़ का होता है। और इन सभी मसालों को हल्का सा ड्राई रोस्ट कर लेंगे। और अब इसको ड्राई रोस्ट करने के बाद एक मिक्सी के जार में डालकर इसका एक पाउडर बना लेंगे, क्योंकि हमें इसको पाउडर फॉर्म में यूज़ करना है। तो अभी मैं इसको थोड़ा सा ठंडा कर लूँगी और फिर मिक्सी के जार में डालकर मैं इसका एक पाउडर बनाकर इसको एक साइड में रख दूँगी। अब एक नॉर्मल पैन ले लें या इस तरह का ग्रिल पैन ले लें। इसमें दो टेबल स्पून के करीब तेल डाल लीजिएगा और चिकन के पीसेस फ्राई कर लीजिएगा। एक एक करके उठाकर चिकन के पीसेस पैन के अंदर डालिएगा, जिससे कि जो भी मैरिनेट बचेगा बोल के अंदर उसका इस्तेमाल ग्रेवी में कर लीजिएगा।
और चिकन को हमें अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। यहाँ पर चिकन को पकाना नहीं है, थर्टी फोर्टी परसेंट तक ही पक पाएगा इस टाइम पर चिकन, लेकिन जो मेन मकसद है वो हमें चिकन को फ्राई करना है। तो इसको हम जब तक फ्राई कर लेंगे जब तक इसमें एक अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है चिकन के पीसेस पर। हाई फ्लेम पर सात से आठ मिनट साइड्स को चेंज करते करते मैंने चिकन को अच्छी तरह से फ्राई कर लिया है और आप देख रहे हैं चिकन में एक अच्छा सा कलर आ गया है। इसी तरह का गोल्डन कलर आ जाने तक ही हमें चिकन को फ्राई करना है। तो अभी इसको रख देते हैं एक साइड में और ये देखिए जो बोल में मैरिनेट बचेगा इसका इस्तेमाल हम ग्रेवी में कर लेंगे। अब हम बना लेते हैं चिकन की ग्रेवी। मैंने वही तेल ले लिया है जिसमें मैंने प्याज को गोल्डन फ्राई किया था और मैं इसमें एक टेबल स्पून के करीब देसी घी भी डाल रही हूँ, जो कि ऑप्शनल है पर ग्रेवी का टेस्ट अच्छा हो जाता है, तो हो तो डाल लीजिएगा वरना कोई मसला नहीं है। अब इसमें थोड़ा सा अदरक और थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट डालेंगे। तो बस एक टीस्पून लहसुन का पेस्ट मैं इसमें डाल रही हूँ और एक टीस्पून अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ। ऑलरेडी हम चिकन में काफ़ी अदरक लहसुन यूज़ कर चुके हैं तो अभी बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। और अब हम डालेंगे इसके अंदर अपनी गोल्डन फ्राई करी हुई प्याज। जो प्याज को हमने दरदरा सा पीस लिया था वो भी हम इसमें डाल देंगे। और साथ में जो हमने मसाला तैयार किया था, जो हमने मसाला ड्राई रोस्ट किया था, उसको देखिए मैंने पाउडर फॉर्म में पीस लिया है, ये भी इसमें डाल देंगे। और थोड़ा सा पानी डालकर इसको हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। और अब हमें इसमें वो मैरिनेट ऐड कर देना है जो कि चिकन में बच गया था। तो आपके बोल में जितना भी मैरिनेट बचे वो यहाँ पर आप ग्रेवी में यूज़ कर लीजिएगा। थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे इसके अंदर और इसको भी डेढ़ से दो मिनट के लिए भून लेंगे। और अब हम डालेंगे इसमें दही। तो आधा कप दही मैं पहले यूज़ कर चुकी हूँ और आधा कप मैं इस टाइम यूज़ कर रही हूँ। टोटल मैंने यहाँ पर एक कप दही का इस्तेमाल किया है। और दही डालकर भी इसको दो से तीन मिनट के लिए भून लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने ग्रेवी को दही डालकर भी भून लिया है। अब हमें इसमें अपना फ्राई किया हुआ चिकन ऐड कर देना है और इसको भी डेढ़ से दो मिनट के लिए मिला देना है, चलाते हुए पका लेना है डेढ़ से दो मिनट के लिए। इस तरह से एक बहुत ही मज़े की चिकन की ग्रेवी बनकर तैयार होती है, जो कि नॉर्मल ग्रेवी से काफ़ी डिफरेंट आपको लगेगी। बिल्कुल आपको लगेगा आप होटल से कोई ग्रेवी आपने ऑर्डर करी है, इतनी टेस्टी ये बनती है। तो अभी मैंने चिकन को भी पका लिया थोड़ा सा, डेढ़ से दो मिनट ही पकाया है। अब हमें इसमें काजू और बादाम का पेस्ट ऐड कर देना है और मिला देना है इसको। ये जो हमने काजू और बादाम का पेस्ट ऐड किया है इसको भी हम बस एक डेढ़ मिनट के लिए ही पकाएंगे, जिससे कि जो इसकी एक रॉ स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। और अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार टेबल स्पून दूध के ऊपर जमी हुई मलाई या फिर fresh cream, जैसे कि अमूल की क्रीम वगैरह आती है वो यहाँ पर ऐड करेंगे, यानी कि कुकिंग क्रीम ऐड करेंगे। इसको भी मिला देंगे।
तो इस तरह से आप देख रहे हैं ग्रेवी का कलर, ग्रेवी का टेक्सचर कितना रिच आया है। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल हमारी ग्रेवी बनकर तैयार होती है। तो अभी हमें इसको गलाना है तो हम डालेंगे इसमें पानी, क्योंकि ये chicken masala है और तो जो चिकन के ऊपर मसाला होता है वो अच्छे से लिपटा होता है, तो इसमें बहुत ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे। इस पॉइंट पर हम इसको टेस्ट कर लेंगे, तो इसका नमक वगैरह चेक कर लेंगे, क्योंकि हमने ग्रेवी बनाते टाइम नमक नहीं ऐड किया है, सिर्फ चिकन को मैरिनेट करते हुए ही नमक ऐड किया था। तो मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल रही हूँ, तकरीबन आधा टीस्पून मैंने नमक डाला है। आप टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक टेस्ट कर लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, ज़रूरत हो तभी ऐड कीजिएगा। और चिकन को गलाने से पहले ही इसमें थोड़े से हरे धनिए के पत्ते भी डाल देंगे, जिससे कि बहुत अच्छी खुशबू आती है। आप बाद में डालना प्रेफर करते हो तो सिर्फ बाद में भी डाल सकते हैं। और पानी डालकर इसको गला लेते हैं। तो आधा कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है, मिला देंगे इसको। और अब हम लगा देंगे इसकी लिड, और जब इसमें एक उबाल आ जाएगी तब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और धीमी आंच पर इसको 15 से 20 मिनट के लिए कुक कर लेंगे। फ्राई करते टाइम भी हमारा चिकन थोड़ा सा टेंडर हो चुका है, तो 15 से 20 मिनट में ये आराम से गल जाएगा। तो यहाँ पर 15 से 20 मिनट मैंने इसको पका लिया है और हमारा chicken masala with delicious gravy बनकर तैयार है, जो कि देखने से ही जितनी टेम्पटिंग लग रही है, खाने में भी ये उतनी ही टेस्टी है। बहुत ही ज़बरदस्त ये chicken gravy बनकर तैयार होती है और काफ़ी डिफरेंट भी होती है, आपको बहुत पसंद आएगी। एक बार आप ट्राई करें, रेस्टोरेंट या होटल्स वगैरह की ग्रेवी इसके आगे फेल हैं, बहुत पसंद आने वाली है आपको। बस थोड़े से हरे धनिए के पत्तों से इसको गार्निश करके मिक्स करके इसको सर्व कर लेंगे। तो इस तरह आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस हमारी chicken masala gravy बनकर तैयार है, जिसको आप रोटी, नान, कुलचे, पराठे या फिर चावल से सर्व करिए, बहुत अच्छी लगती है। उम्मीद करती हूँ रेसिपी आपको पसंद आई होगी। ट्राई कीजिएगा, अपने फीडबैक्स मुझको ज़रूर दीजिएगा और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर मेरे पेज को फॉलो कर लीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।